Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Westindies vs India 1st T20I Match जो खेला जाएगा ब्रायन लारा स्टेडियम में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मजा आने वाला है। तो सबसे पहले अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाइएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। बहुत बढ़िया रिजल्ट चल रहा है, चाहे वो हंड्रेड का हो चाहे वो पिछले कुछ टूर्नामेंट्स का हो। तो भाई बहुत सारे मैचेस आ रहे हैं, अगस्त और सितंबर भर भर के मैचेस होने वाले हैं। सो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। अगर हम बात करें वेन्यू की, तो ब्रायन लारा स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। अभी तक यहां पर जो है एक ही टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच हुआ जिसमें एक सौ नब्बे का स्कोर बना था, और यहां पर जो है लास्ट ओडीआई यानी कि जो पिछला जो मैच हुआ है वो भी काफी हाई स्कोरिंग मैच हुआ। India ने जो है तीन सौ इक्यावन रन बनाए थे उस वनडे मैच में, और ये थर्ड ओडीआई जो भी हुआ है। और यहां पर वेस्ट इंडीज की टीम जो है वो एक सौ इक्यावन पे ऑल आउट हो गई थी। तो भले ही एक टीम जो है वेस्ट इंडीज की एक सौ इक्यावन पे ऑल आउट हो गई, लेकिन यहां पर बैटिंग सरफेस अच्छा है और मेरे को लगता है कि अगर यहां पर India पहले बैटिंग करती है तो एक सौ अस्सी का स्कोर जो है प्लस जाने वाला है। और अगर यहां पर जो है वेस्ट इंडीज बैटिंग करती है, क्योंकि काफी अनप्रिडिक्टेबल टीम है, तो मुझे लगता है एक सौ चालीस से पचास रन जो है वेस्ट इंडीज अगर पहले बैटिंग करती है तो उनको इतने बनाने चाहिए। तो बात कर लेते हैं पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की। तो यहां पर वेस्ट इंडीज की तरफ से काइल मेयर्स ओपन करेंगे जॉनसन चार्ल्स के साथ, निकोलस पूरन है। अब शाई होप या ब्रेंडन किंग में से एक को खिलाया जा सकता है। शिमरॉन हिटमायर है, रोवमैन पॉवेल है। फिर आएंगे यहाँ पर Jason Holder, Akeal Hosein, Alzarri Joseph, Obed McCoy और ओशेन थॉमस जो है मुझे खेलते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं अगर India की बात करें तो जिस तरीके की आ, India जो है वो सोच लेकर उतरी है इस टूर्ना इस यहाँ पर सीरीज के लिए कि हर प्लेयर को चांस मिल रहा है, किसी को भी ड्रॉप किया जाता है तो कहना मुश्किल है। लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है शुभमन गिल ओपन करेंगे यहाँ पर ईशान किशन के साथ, आपको जायसवाल खेलते हुए नजर आ सकते हैं, सूर्य कुमार यादव हैं, हार्दिक पांड्या, संजू सैमसन, यहां पर जो है अक्षर पटेल, मुकेश कुमार, अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव, उमरान मलिक या शार्दुल ठाकुर में से कोई एक खेल सकता है। इस मैच में होने वाला है एक लाख रुपए का फ्री गिव अवे, डेली एक एक लाख रुपए के फ्री गिव अवे हो रहे हैं यहाँ पर Vision11 ऐप पे। सो लोएस्ट एंट्री फीस आपको मिल जाती है और दो महीने आपके लिए बहुत क्रूशियल होने वाले हैं। तो भाई Vision11 डाउनलोड अभी के अभी कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, FORTUNE REFER CODE है F O R T U N E, इसके थ्रू डाउनलोड कर लेना, आपको पांच सौ रुपए का साइन अप बोनस भी आपको मिल जाएगा। बात करते हैं पहले वेस्ट इंडीज टीम की। तो यहाँ पर काइल मेयर्स ओपन करेंगे जॉनसन चार्ल्स के साथ। काइल मेयर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि ताबड़तोड़ खिलाड़ी हैं और आपको कुछ ओवर बॉलिंग के भी करके देते हैं, तो एक ऑलराउंडर एबिलिटी है इनके पास। तो मेरे हिसाब से एक डिसेंट चॉइस बन जाती है स्मॉल लीग में। और अगर आप हाई रिस्क ग्रैंड लीग खेल रहे हैं उसमें आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं यहाँ पर जो है ओनली फॉर ग्रैंड लीग। वहीं अगर हम बात करें जॉनसन चार्ल्स की, चार्ल्स जो है अगर आप देखो तीन मैच में ना India के अगेंस्ट हेड टू हेड में रिकॉर्ड शानदार है इनका। देखो तीन मैच में एक सौ चौहत्तर बनाए हुए हैं, सिलेक्शन इनका दस से पंद्रह परसेंट ही है, अभी ज्यादा नहीं है। तो भाई इनको आप अगर रिस्क लेना चाहते हो तो स्मॉल लीग में कंसीडर किया जा सकता है क्योंकि इनका रिकॉर्ड काफी शानदार है India के अगेंस्ट। निकोलस पूरन इंपॉर्टेंट है, अभी जो है यूएसए टी ट्वेंटी खेल कर आ रहे हैं, अच्छी फॉर्म में थे। हेड टू हेड में पंद्रह मैच में चार सौ सोलह रन बनाए हुए हैं, बत्तीस के औसत से, तो एक अच्छी पिक बन जाती है स्मॉल लीग में, मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट रहेंगे। शाई होप की बात करें, इस टीम के बेस्ट बैट्समैन है, लेकिन वनडे फॉर्मेट में या लॉन्ग फॉर्मेट में टी ट्वेंटी में उतने इफेक्टिव नहीं है, तो खेलते हैं तो वन डाउन अगर बैटिंग करते हैं तो फिर भी ट्राई किया जा सकता है। सेकंड डाउन तो मैं उतना रिकमेंड नहीं करूंगा। ब्रेंडन किंग आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं इनकी जगह, अगर वो खेलते हैं तो हाई चांसेस है वन डाउन बैटिंग कर सकते हैं। अगर ब्रेंडन किंग खेलते हुए नजर आए तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। फिर आएंगे यहाँ पर शेमरॉन हेटमायर। हेटमायर की अगर हम बात तो यहाँ पर जो है हेटमायर अच्छी पिक है, चौदह मैच में जो है बाईस के औसत से रन बनाए हुए हैं, प्लेयर शानदार है, लेकिन बैटिंग नीचे करते हैं, बट अगर बैटिंग फर्स्ट आती है तो इन्हें आप रखना चाहो तो रख सकते हो। रॉबमान पॉवल India के अगेंस्ट उतना अच्छा चलते नहीं है, तो मैं ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा, प्लेयर अच्छे हैं बट India के अगेंस्ट उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रहती है। वहीं अगर हम बात करें जेसन होल्डर ऑलराउंडर हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करते हैं, स्पेशली इनकी बैटिंग काफी खतरनाक है, हेड टू हेड में दस मैच में सात विकेट निकाले हुए हैं, तो आपके लिए स्मॉल लीग के लिए एक अच्छी पिक बन जाती है। अकील हुसैन छह मैच में चार विकेट हैं, लेकिन ये एक इनका यूजुअली रहता है एक आधा विकेट ले लेते हैं, और जिस तरीके की ये टूर्नामेंट अभी तक सीरीज रही है कि विकेट्स बहुत गिर रहे हैं यहाँ पर वेस्ट इंडीज के, तो अकील हुसैन एक प्रॉपर बैटर भी है, तो आपको एक ऑलराउंडर मिल जाता है बॉलिंग की फॉर्म में, तो आप इन्हें कंसीडर कर सकते हैं। एल्जारी जोसेफ इस टीम के बेस्ट बॉलर हैं, चार मैच में पांच विकेट इन्होंने निकाले हुए हैं India के अगेंस्ट, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। फिर आएंगे यहाँ पर अबोर्ड मकोय। मकोय जो है देखो ये डेथ में बॉलिंग कर सकता है, और अगर आपने रिस्क लेना है तो इसके ऊपर अगर बॉलिंग पहले आती है तो उस केस में जो है मैकॉय को अपनी टीम में आप ट्राई कर सकते हैं। ओशेन थॉमस है, फास्ट बॉल करते हैं, लेकिन बॉल इधर उधर रहती है इनकी, लाइन लेंथ उतनी अच्छी नहीं है, चल गए तो अपने दिन पे दो से तीन विकेट भी निकाल सकते हैं, अदरवाइज आपको नेगेटिव पॉइंट देते हुए नजर आ सकते हैं। मैं इनसे पहले जो है अबोर्ड मकॉय को प्रेफर करूंगा। डेथ बॉलिंग की बात करें तो जोसेफ है और अबोर्ड मकॉय है। इस टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें काइल मेयर्स है, Nicholas Pooran, Holder, Akeal Hosein और जोसेफ जो है मेरे हिसाब से काफी इंपॉर्टेंट है। वहीं अगर हम बात करें टीम India की तो मेरे हिसाब से शुभमान गिल ओपन करने चाहिए ईशान किशन के साथ। टीम चाहे तो यहां पर जायसवाल से भी ओपन करवा सकती है। आ, गिल जो है अगर आप देखें इनकी फॉर्म उतनी अच्छी नहीं रही है वेस्ट इंडीज दौरे पर, बट स्टिल जो है मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, क्योंकि अपने दिन पे ये सत्तर अस्सी रन की पारी भी खेल सकते हैं टी ट्वेंटी में, तो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है। कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। ईशान किशन ओपन करते हैं तो फिर तो यार जिस तरीके की फॉर्म इनकी वेस्ट इंडीज दौरे पर रही है, प्लस विकेट कीपिंग का एडवांटेज है इनके पास, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की एक सेफ और एक अच्छी चॉइस बन जाती है स्मॉल लीग में। जायसवाल आपके लिए डिफरेंशियल खिलाड़ी बन सकते हैं, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट करते हुए, और अगर ये ओपन करते हुए हैं, अगर ओपन करते हैं फिर आप इन्हें अपनी टीम में जरूर रख लेना, और फिर उस केस में जो है ग्रैंड लीग में भी आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। सूर्य कुमार यादव वनडे उतने इनके हमेशा इतने कुछ खास नहीं रहते हैं, लेकिन टी ट्वेंटी में बहुत पिटाई करते हैं। सात मैच में दो सौ बयालीस रन भी हैं, चालीस के औसत से यहां पर वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट। सो बैटिंग फर्स्ट करते हुए मस्ट have pick, लेकिन चेजिंग करते हुए शायद उतनी बैटिंग ना आए या रिस्क आए या किसी और को प्रमोशन मिल गया जैसा हुआ है वनडे में, तो रिस्की पिक बन जाएंगे, लेकिन बैटिंग फर्स्ट करते हुए एक मस्ट have pick आपके लिए रहेंगी। हार्दिक पांड्या क्योंकि हार्दिक पांड्या देखो बैटिंग आती है नहीं, वो एक देखने वाली बात है, आ, लेकिन ये जिस तरीके का प्लेयर है ना, ये अपने ओवर कर जाता है, और क्योंकि कैप्टन है, ठीक है ना, तो चांसेस है कि अपने तीन से चार ओवर ये आपको करके दे सकते हैं अगर इनके मूड हुआ तो। प्लस ये बैटिंग फर्स्ट करते हुए काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे, सो बैटिंग फर्स्ट करते हुए आ, मेरे हिसाब से कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इन्हें कर सकते हो। संजू सैमसन खेल सकते हैं या तिलक वर्मा, आ, संजू सैमसन खेलते हैं तो भी ग्रैंड लीग, तिलक वर्मा खेलते हैं तो भी ग्रैंड लीग, क्योंकि बैटिंग काफी नीचे आएगी। अक्षर पटेल की बात करें, एक ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकती है, सिलेक्शन बहुत कम है, लेकिन दो मैच में जो है पांच विकेट निकाले हुए हैं, और अगर इनकी बैटिंग आ जाती है तो फिर सोने पे सुहागा, बैटिंग बहुत शानदार कर रहे हैं रिसेंट टाइम में, तो अक्षर पटेल आपके लिए एक डिफरेंशियल ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं। मुकेश कुमार, ये प्लेयर ना भाई तगड़ा बॉलर है ये, ठीक है ना, लास्ट मैच में बॉलिंग भी अच्छी करी ओडीआई में, और ये खिलाड़ी इंप्रेस कर सकता है, विकेट टेकिंग वाली क्षमता है इनमें, सिलेक्शन इनका कम होगा, रिस्क लेना है तो मुकेश कुमार को अपनी टीम में रख लेना, ठीक है, ये आपके लिए अच्छे पॉइंट्स आपको देने की क्षमता रखता है और डेथ में भी बॉलिंग करके दे सकता है। अर्शदीप इंपॉर्टेंट रहेंगे, मस्ट हैव पिक इनको मैं मान के चलता हूं। पांच मैच में सात विकेट हैं, ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इनको ट्राई कर सकते हैं, तो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है। कुलदीप यादव वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट शानदार रिकॉर्ड, चार पांच मैच में ग्यारह विकेट, और ये इनके वेस्ट इंडीज के तीन चार विकेट भी आउट कर सकते हैं, तो ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर ट्राई करना, स्पेशली अर्शदीप के साथ। उमरान मलिक है, शार्दुल ठाकुर है, बॉलर ज्यादा अच्छे शार्दुल है, लेकिन हो सकता है उमरान को मौका मिल जाए क्योंकि वनडे में उतना मिला नहीं। आठ मैच में ग्यारह विकेट हैं, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो। अगर आपने रिस्क लेना है तो मैं मुकेश कुमार पे पहले रिस्क लेना पसंद करूंगा। डेथ बॉलिंग की बात करें, अर्शदीप है और मुकेश कुमार है। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें, वैसे तो सारे प्लेयर इंपॉर्टेंट होते हैं इंडिया के, स्पेशली वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट, लेकिन शुभमन गिल, ईशान किशन, सूर्य कुमार यादव, हार्दिक पांड्या, अर्शदीप और कुलदीप यादव मेरे हिसाब से काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे small league point of view से। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। स्मॉल लीग में ईशान किशन को कर सकते हो, शुभमन गिल को, सूर्य कुमार यादव और हार्दिक पांड्या। ग्रैंड लीग में अर्शदीप को ट्राई कर सकते हो, मुकेश कुमार को, यहां पर जो है कुलदीप यादव, और कुछ अलग ट्राई करना और काफी रिस्क लेना है तो काइल मेयर्स को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, ओनली फॉर ग्रैंड लीग। चलिए अब क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम्स। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में चार ऑप्शन आ जाते हैं, ईशान किशन है, निकोलस पूरन है, दोनों को मैंने लिया है, संजू सैमसन और शाई होप खेलते हैं तो यहाँ पर इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर शुभमन गिल मस्ट हैव रहेंगे, जायसवाल को अभी के लिए रखा है, अगर ओपन करते हैं तो इनको अपनी टीम में रखेंगे, बैटिंग फर्स्ट आती है तो रखेंगे। सूर्य कुमार यादव को अभी के लिए रखा है, चेजिंग के टाइम हो सकता है मैं इनको ड्रॉप कर दूं, लेकिन अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है तो मैं इनको अपनी टीम में रखूंगा। हेटमायर को ट्राई कर सकते हो, ब्रेंडन किंग खेलते हैं तो ओपन कर सकते हैं। जॉनसन चार्ल्स का इंडिया के अगेंस्ट अच्छा रिकॉर्ड है, ये एक रिस्की पिक बन सकती है अगर आप लेना चाहते हो तो। ऑलराउंडर सेक्शन से यहां पर जो है मैंने चार ऑलराउंडर रखे हैं। यहां पर हार्दिक पांड्या, काइल मेयर्स, होल्डर और अक्षर पटेल को मैंने अपनी टीम में रखा है। बॉलिंग से अर्श यहां पर अर्शदीप और कुलदीप यादव को रखा है। अगर आप खेल रहे हैं Vision11 ऐप पे तो आप यहां पर जो है होल्डर या मायर्स में से एक को ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा बॉलर ले सकते हैं। आ, तो अभी के लिए ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। इसमें एक से दो चेंज डेफिनेटली होंगे क्योंकि टॉस का जो है काफी क्रूशियल फैक्टर बन जाता है। तो Dream11 और Vision11 की टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसके थ्रू जुड़ जाना है। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। सो टॉस के ऊपर काफी कुछ डिसाइड करेगा, लेकिन अभी के लिए मैंने ईशान किशन को कैप्टन, वाइस कैप्टन जो है मैंने शुभमन गिल को किया है, तो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो दो टीम्स क्रिएट करी है मैंने आपके लिए। टीम वन की अगर हम बात करें सो हार्दिक पांड्या को कैप्टन किया है, वाइस कैप्टन जो हमने सूर्य कुमार यादव को किया है, स्पेशली अगर ये टीम वर्क कर सकती है अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है उस केस में। टीम टू की बात करें, टीम टू एक यूनिक टीम है जिसमें हमने छह बॉलर रखे हैं और बॉलर्स को ही कैप्टन वाइस कैप्टन किया है, अर्शदीप को कैप्टन किया है और यहाँ पर कुलदीप यादव को हमने इस टीम में वाइस कैप्टन किया हुआ है। तो आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से बेस्ट चॉइस कैप्टन कौन होने वाली है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। All the best guys.